Saregama Carvaan digital audio player, इस तोहफे में है 5000 सुनहरे गाने और कुछ यादें। जिस जिस पर ये जग हंसा है उसी ने तो इतिहास रचा है। Weekend classic radio show सुन रहे हैं आप, मैं हूं रुचि आपके साथ, और आज के इस एपिसोड में हम उन एक्टर्स के बारे में बात करेंगे जिन्होंने बगैर किसी स्टारी बैकग्राउंड के, बगैर किसी इन्फ्लुएंस के, बगैर किसी गॉडफादर के खुद के बलबूते पे अपने आप को एस्टैब्लिश किया है। वो सितारे जो सेल्फ मेड हैं और आज हिंदी सिनेमा को जिन पर गर्व है। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगी उस अभिनेता की जिन्होंने एंटरटेनमेंट को एक नया नाम दिया, जिनका मानना था कि nationalism is also a kind of entertainment, और उन्होंने ये अपनी फिल्मों के साथ में दर्शाया। मैं बात कर रही हूँ मनोज कुमार जी की। वैसे मनोज कुमार जी का असली नाम हरि कृष्ण गिरी गोस्वामी था। मनोज साहब ने काफ़ी ऐसी बॉलीवुड फिल्में दी हैं जो हमेशा याद रहेंगी, स्पेशली उपकार, क्रांति, शहीद, जहाँ पे उन्होंने देशभक्ति को प्रमोट किया। सिर्फ एक्टिंग ही नहीं बल्कि डायरेक्शन में भी बहुत काबिल थे मनोज जी। इनफैक्ट उनका तो सपना था कि वो डायरेक्ट करें दिलीप कुमार जी को, और वो पूरा भी हुआ क्रांति फिल्म के साथ। अनडाउटेडली मनोज साहब ने अपनी फिल्मों के द्वारा बॉलीवुड में पेट्रियाटिज्म जिंदा रखा। ऑल्सो एक बार खबरें तो ऐसी भी आई थी कि धर्मेंद्र साहब बॉम्बे छोड़ करके चले जाना चाहते थे क्योंकि उनका लक ज़्यादा चल नहीं रहा था, लेकिन उस समय मनोज जी ही थे जिन्होंने उन्हें रोका और कहा कि अपनी स्ट्रगल को जारी रखें। मनोज कुमार जी की मेहनत के बारे में तो सभी लोग जानते ही हैं, और चलिए अब मेहनत से बनाया हुआ हमारे मिस्टर भारत इस नाम से भी जाने जाते थे वैसे मनोज जी, तो उन्हीं का गाना सुनते हैं अगली फिल्म से, लग जा गले गाना, वो कौन थी फिल्म से लता जी की आवाज़ में। सुनते रहिए weekend classic radio show.
लग जा गले हंसी रात, लग जा गले के फिर हंसी रात हो न हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो न हो। लग जा गले के फिर ये हंसी रात हो न हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो न हो। लग जा गले। हमको मिली है आज घड़ियाँ नसीब से, हमको मिली है आज घड़ियाँ नसीब से, जी भर के देख लीजिए हमको करीब से, फिर आपके नसीब में ये बात हो न हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो न हो। लग जा गले। पास आए के हम नहीं आएंगे बार बार, पास आए के हम नहीं आएंगे बार बार, बाहें गले में डाल के हम रोले ज़ार ज़ार, आँखों से फिर ये प्यार की बरसात हो न हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो न हो। लग जा गले के फिर ये हंसी रात हो न हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो न हो। लग जा गले। एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है। एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है। जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है, मौजों की रवानी है। जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है। ला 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 ला। कुछ पाकर खोना है, कुछ खोकर पाना है। जीवन का मतलब तो आना और जाना है। दो पल के जीवन से एक उम्र चुरानी है।
जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा
है।
तू धार है नदिया की, मैं तेरा किनारा हूँ।
तू मेरा सहारा है, मैं तेरा सहारा हूँ। आँखों में समंदर है, आशाओं का पानी है। जिंदगी और कुछ भी नहीं, तेरी मेरी कहानी है। एक प्यार का नगमा है।
एक
Saregama Carvaan digital audio player, इस तोहफे में है 5000 सुनहरे गाने और कुछ यादें।
ओ हो, Khoya Khoya Chand Khula Aasman, आंखों में सारी रात जाएगी, तुमको भी कैसे नींद आएगी। ओ खोया खोया चांद खुला आसमान, आंखों में सारी रात जाएगी, तुमको भी कैसे नींद आएगी। ओ खोया खोया चांद। मस्ती भरी हवा जो चली, मस्ती भरी हवा जो चली, खिल खिल गई ये दिल की कली, मन की गली में है खलबली, कि उनको तो बुलाओ। ओ हो, खोया खोया चांद खुला आसमान, आंखों में सारी रात जाएगी, तुमको भी कैसे नींद आएगी। ओ खोया खोया चांद।
तारे चले नजारे चले, तारे चले नजारे चले, संग संग मेरे वो सारे चले, चारों तरफ इशारे चले, किसी के तो हो जाओ। ओ हो हो, खोया खोया चांद खुला आसमान, आंखों में सारी रात जाएगी, तुमको भी कैसे नींद आएगी। ओ खोया खोया चांद, ओ ऐसी ही रात भीगी सी रात, ऐसी ही रात भीगी सी रात, हाथों में हाथ होते वो साथ, कह लेते उनसे दिल की ये बात, अब तो ना सताओ। ओ हो हो, खोया खोया चांद खुला आसमान, आंखों में सारी रात जाएगी, तुमको भी कैसे नींद आएगी। ओ खोया खोया चांद।
रफ़ी साहब की आवाज़ में काला बाजार से था ये गाना वीकेंड क्लासिक रेडियो शो पर। मैं हूँ रुचि आपके साथ। आज जो गाने मैं आपको सुना रही हूँ वो कुछ ऐसे सितारों के हैं जो कि सेल्फ मेड स्टार्स हैं, और ये सभी गाने मेरे digital audio player Saregama Carvaan से सुन रहे हैं आप। I hope आपको अच्छे लग रहे हों। वैसे क्या आप जानते हैं, फिल्म काला बाजार में मुगले आजम फिल्म का प्रीमियर दिखाया गया था और देव साहब का कैरेक्टर जो था वो ब्लैक मार्केटिंग करता है इस प्रीमियर शो के टिकट्स के। वैसे अपने टाइम के सुपरस्टार देव साहब को प्यार से चीरू भी बुलाया करते थे लोग। उनकी फ़ैन फॉलोइंग तो आप जानते ही हैं कितनी रही होगी उस समय। आप क्या ये जानते हैं कि उन्हें पब्लिक में ब्लैक सूट पहनने से मना कर दिया था क्योंकि लड़कियां अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाती थीं और कहते थे कि कहीं कोई आपको देख के किसी खिड़की या बालकनी से जंप ना कर दे, इसलिए आप यूं कहर मत ढाइए। वैसे तो पहली बार एज अ लीड रोल उन्हें ज़िद्दी फिल्म में देखा गया था, लेकिन क्या आप जानते हैं उन्हें अपना पहला ब्रेक अशोक कुमार जी ने दिया था, वो भी यूं ही चलते फिरते। जी हाँ, ऐसा ही कुछ हुआ था कि अशोक कुमार जी बॉम्बे टॉकीज़ के गार्डन में अपने दोस्त से कुछ डिस्कस कर रहे थे कि किसे कास्ट करना चाहिए उनकी फिल्म के लीड रोल के लिए, और तभी कोइंसिडेंटली देव साहब भी वहाँ मौजूद थे। फिर क्या था, उन्होंने देव साहब को देखा और उनकी फिल्म के लिए देव साहब को भी एज अ हीरो साइन कर लिया।
लेकिन जैसा कि आप जानते हैं, हर सक्सेसफुल इंसान की शुरुआत एक स्ट्रगल के साथ होती है। देव साहब ने भी काफ़ी स्ट्रगल किया था। एक्टिंग से पहले उन्होंने एक अकाउंटेंसी फर्म में एज अ क्लर्क काम किया था और उससे उन्हें सिर्फ कुछ 85 रुपए की सैलरी मिला करती थी। खैर, इतना स्ट्रगल किया, उसके बाद ही तो वो इतने बड़े स्टार बन पाए, सेल्फ मेड स्टार देव साहब। उन्हीं की फिल्म से अगला गाना, गाइड फिल्म से अगला गाना आपको सुनाऊंगी मैं, किशोरदा और लता जी की आवाज़ में। और कुछ देर के बाद आपको बताऊंगी कि कैसे एक नॉर्मल सा इंसान रवि कपूर बना सुपरस्टार जितेंद्र। सुनते रहिए Weekend Classic Radio Show.
Gaata Rahe Mera Dil,
तू ही मेरी मंजिल,
गाता रहे मेरा दिल, तू ही मेरी मंजिल है। कहीं बीते ना ये रातें, कहीं बीते ना ये दिन, कहीं बीते ना ये रातें, कहीं बीते ना ये दिन।
गाता रहे मेरा दिल, तू ही मेरी मंजिल है। कहीं बीते ना ये रातें, कहीं बीते ना ये दिन, कहीं बीते ना ये रातें, कहीं बीते ना ये दिन।
गाता रहे मेरा दिल। प्यार करने वाले अरे प्यार ही करेंगे, जलने वाले चाहे जल जल मरेंगे।
प्यार करने वाले और प्यार ही करेंगे, जलने वाले चाहे जल जल मरेंगे।
मिलके जो धड़के हैं दो दिल, हरदम ये कहेंगे, कहीं बीते ना हो, कहीं बीते ना ये रातें, कहीं बीते ना ये दिन।
गाता रहे मेरा दिल, तू ही मेरी मंजिल।
ओ मेरे हमराही, मेरे बाह थामे चलना, बदले दुनिया सारी तुम ना बदलना।
ओ मेरे हमराही, मेरी बाह थामे चलना, बदले दुनिया सारी तुम ना बदलना।
प्यार हमें भी सिखला देगा, गर्दिश में संभलना। कहीं बीते ना, कहीं बीते ना ये रातें, कहीं बीते ना ये दिन।
Gaata Rahe Mera Dil, तू ही मेरी मंजिल। Musafir Hoon Yaron, ना घर है ना ठिकाना। Musafir Hoon Yaron, ना घर है ना ठिकाना, मुझे चलते जाना है, बस चलते जाना। एक राह रुक गई तो और जुड़ गई, मैं मुड़ा तो साथ साथ राह मुड़ गई। हवा के परों पर मेरा आशियाना, Musafir Hoon Yaron, ना घर है ना ठिकाना, मुझे चलते जाना है, बस चलते जाना। दिन ने हाथ थाम कर इधर बिठा लिया, रात ने इशारे से उधर बुला लिया, सुबह से शाम से मेरा दोस्ताना। Musafir Hoon Yaron, ना घर है ना ठिकाना, मुझे चलते जाना है, बस चलते जाना। Musafir Hoon Yaron, ना घर है ना ठिकाना, मुझे चलते जाना है, बस चलते जाना।
Love this episode? Offline this video now and enjoy this show anytime, anywhere.
ओ सोनिए मां सुटिया। Kitna Pyara Wada, Kitna Pyara Wada Hai इन मत वाली आंखों का, इस मस्ती में सूझे न क्या कर डालूं हाल मोहे संभाल। ओ साथिया ओ बेलिया,
कितना प्यारा वादा है इन मत वाली आंखों का, इस मस्ती में सूझे न क्या कर डालूं हाल मोहे संभाल। हो उजाला या अंधेरा, कहीं ना छूटे हाथ मेरा, कोई मेरा ना तेरे बिन, पिया निभाना साथ मेरा।
अरे कोरा कोरा गोरा गोरा ये अंग तोरा है, पागल मोहे बना दिया। कितना प्यारा वादा है इन मत वाली आंखों का, इस मस्ती में सूझे न क्या कर डालूं हाल मोहे संभाल।
बरसों मैंने मन जलाया, मिली पलकों की तब ये छाया। कांटे मेरे तन में टूटे, गले से तूने तब लगाया।
हो सैया प्यारे चलता जा रे बैया डारे हाय, गरवा तो है लगा लिया। कितना प्यारा वादा है इन मतवाली आंखों का, इस मस्ती में सूझे ना क्या कर डालूं हाल मोहे संभाल।
Weekend classic radio show सुन रहे हैं आप। लता जी और रफ़ी साहब की आवाज़ में था ये गाना, कारवां फिल्म से, जितेंद्र साहब की ये फिल्म। मैं हूँ रुचि आपके साथ। One of the most handsome actors रहे हैं जितेंद्र जी अपने ज़माने में, है कि नहीं? नाम वैसे इनका रवि कपूर हुआ करता था और बॉलीवुड में इनकी जिस तरह से एंट्री हुई उसकी कहानी भी बड़ी फिल्मी ही है। जी हाँ, जीतू जी ने तो सोचा भी नहीं था कि वो कभी एक्टिंग करेंगे। वो तो अपने माँ बाप के साथ में उन्हीं के प्रोफेशन, उन्हीं के बिजनेस में मदद किया करते थे। हुआ यूँ कि उनके पेरेंट्स इमिटेशन ज्वेलरी का बिजनेस किया करते थे और एक दिन वो वी शांताराम जी से मिलने गए ज्वेलरी सप्लाई करने के लिए। शांताराम जी को ये क्यूट सा हैंडसम सा लड़का इतना पसंद आ गया कि उन्होंने जितेंद्र जी को नवरंग फिल्म का ऑफर दे दिया। जीतू जी ने भी मौके पर चौका मारा और वो ऑफर एक्सेप्ट कर लिया। और ऐसे कुछ हुई हमारे जीतू जी के करियर की शुरुआत। और वो शांताराम जी ही थे जिन्होंने रवि कपूर का नाम बदल के जितेंद्र किया। आप तो जानते ही हैं कि जीतू जी हेमा जी से प्यार किया करते थे, जो भी कहो लाइकिंग तो थी उस समय, लेकिन बाजी मार ले गए धर्मपा जी। वैसे धर्मेंद्र जी ने भी काफ़ी तरकीबें करी थी बॉलीवुड में आने के लिए। वो हमेशा से ही एक्टर बनना चाहते थे और वो उनकी माँ थी जिन्होंने सजेस्ट किया था धर्म जी को कि क्यों ना तुम एक रिक्वेस्ट लेटर लिख करके भेजो। तो उन्होंने Filmfare new talent hunt में अपनी फ़ोटोज़ के साथ एक लेटर भेजा था एप्लीकेशन के साथ में, और बस किस्मत चल पड़ी। पंजाब से धर्मपा जी मुंबई आ गए, कंपटीशन जीत गए और फिर 1960 की फिल्म दिल भी तेरा हम भी तेरे में उन्होंने डेब्यू किया। आइए सुनते हैं धर्मपा जी की ही फिल्म लोफर का गाना Aaj Mausam Bada Beimaan Hai. सुनते रहिए वीकेंड क्लासिक रेडियो शो।
ओ आज मौसम बड़ा बेईमान है, बड़ा बेईमान है आज मौसम। हो आज मौसम बड़ा बेईमान है, बड़ा बेईमान है आज मौसम। आने वाला कोई तूफान है, कोई तूफान है आज मौसम। हो आज मौसम बड़ा बेईमान है, बड़ा बेईमान है आज मौसम। क्या हुआ है, हुआ कुछ नहीं है। क्या हुआ है, हुआ कुछ नहीं है। बात क्या है पता कुछ नहीं है। मुझसे कोई खता हो गई तो इसमें मेरी खता कुछ नहीं है। खूबसूरत है तू, रुत जवान है। आज मौसम, हो आज मौसम बड़ा बेईमान है, बड़ा बेईमान है आज मौसम।
काली काली घटा डर रही है, काली काली घटा डर रही है, ठंडी आहें हवा भर रही है, सबको क्या क्या गुमा हो रहे हैं, हर कली हम पे शक कर रही है, फूलों का दिल भी कुछ बदगुमान है। आज मौसम हो, आज मौसम बड़ा बेईमान है, बड़ा बेईमान है आज मौसम।
I hope you are enjoying this episode of Weekend Classic Radio Show. Do like this video and share this episode with your friends and family. And don't forget to subscribe to Saregama Music YouTube channel.
मैं Jat Yamla Pagla Diwana, मैं Jat Yamla Pagla Diwana, हो रब्बा इतनी सी बात न जाना के ओ मैनू प्यार कर दी है, साडे उत्ते वो मरदी है, के ओ मैनू प्यार कर दी है, साडे उत्ते वो मरदी है। मैं Jat Yamla Pagla Diwana, हो रब्बा इतनी सी बात न जाना के ओ मैनू प्यार कर दी है, साडे उत्ते वो मरदी है, के ओ मैनू प्यार कर दी है, हाय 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 साडे उत्ते वो मरदी है।
उसने तो कहा हर बात को इशारे में, दिया भी जला के रखा रातों को चौबारे में। उसने तो कहा हर बात को इशारे में, दिया भी जला के रखा रातों को चौबारे में। रेशमी दुपट्टा फेंका पीन के हुलारे में, मेले में अकेले फिरी बाजार सारे में। कौन सा बनाया ना बहाना बहाना बहाना, मैं जट यमला पगला दीवाना हो रब्बा, इतनी सी बात न जाना के ओ मैनू प्यार कर दी है, साडे उत्ते वो मरदी है। के ओ मैनू प्यार कर दी है, साडे उत्ते वो मरदी है। ऐसा नहीं होता तो वो ऐसे शर्माती ना, मुझे आते देख सड़क पे भाग जाती ना। ऐसा नहीं होता तो वो ऐसे शर्माती ना, मुझे आते देख सड़क पे भाग जाती ना। जुल्फों के घूंघट में मुखड़ा छुपाती ना, छोटी सी उम्र में वो जान को लगाती ना। प्रेम दा रोग पुराना पुराना पुराना, मैं जट यमला पगला दीवाना हो रब्बा, इतनी सी बात न जाना के ओ मैनू प्यार करती है, साडे उत्ते वो मरदी है। के ओ मैनू प्यार करती है, साडे उत्ते वो मरदी है। मैं जट यमला पगला दीवाना।
वीकेंड क्लासिक के न्यू एपिसोड्स हर थर्सडे रिलीज होते हैं, so please subscribe to Saregama Music YouTube channel and press the bell icon on the app ताकि हम हर हफ्ते कुछ नई कहानियों और गानों के साथ मिलते रहें।
दिल तड़प तड़प के कह रहा है आ भी जा, तू हमसे आंख ना चुरा, तुझे कसम है आ भी जा। दिल तड़प तड़प के कह रहा है आ भी जा, तू हमसे आंख ना चुरा, तुझे कसम है आ भी जा। तू नहीं तो ये बहार क्या बहार है, गुल नहीं खिले के तेरा इंतजार है। तू नहीं तो ये बहार क्या बहार है, गुल नहीं खिले के तेरा इंतजार है, के तेरा इंतजार है, के तेरा इंतजार है। दिल तड़प तड़प के कह रहा है आ भी जा, तू हमसे आंख ना चुरा, तुझे कसम है आ भी जा।
दिल धड़क धड़क के दे रहा है ये सदा, तुम्हारी हो चुकी हूँ मैं, तुम्हारे पास हूँ सदा। दिल धड़क धड़क के दे रहा है ये सदा, तुम्हारी हो चुकी हूँ मैं, तुम्हारे पास हूँ सदा। तुमसे मेरी जिंदगी का ये सिंगार है, जी रही हूँ मैं कि मुझको तुमसे प्यार है। तुमसे मेरी जिंदगी का ये सिंगार है, जी रही हूँ मैं कि मुझको तुमसे प्यार है, कि मुझको तुमसे प्यार है, कि मुझको तुमसे प्यार है।
दिल तड़प तड़प के कह रहा है आ भी जा, तू हमसे आंख ना चुरा, तुझे कसम है आ भी जा।
दिल धड़क धड़क के दे रहा है ये सदा, तुम्हारी हो चुकी हूँ मैं, तुम्हारे पास हूँ सदा।
मुस्कुराते प्यार का असर है हर कहीं, हम कहाँ है दिल किधर है कुछ खबर नहीं।
मुस्कुराते प्यार का असर है हर कहीं, हम कहाँ है दिल किधर है कुछ खबर नहीं, किधर है कुछ खबर नहीं, किधर है कुछ खबर नहीं।
दिल तड़प तड़प के कह रहा है आ भी जा, तू हमसे आंख ना चुरा, तुझे कसम है आ भी जा।
दिल धड़क धड़क के दे रहा है ये सदा, तुम्हारे हो चुकी हूँ मैं, तुम्हारे पास हूँ सदा।
Weekend classic radio show सुन रहे हैं आप, मैं हूं रुचि आपके साथ। ये गाना था दिलीप कुमार जी की फिल्म मधुमती से। वैसे दिलीप साहब जैसे लिविंग लेजेंड जिन्होंने अपनी एक छाप छोड़ी है हिंदी सिनेमा में, उनके पास एक ज़माने में इतना भी पैसा नहीं था कि वो अपने घर से स्टूडियोज़ तक जा पाएँ। उस समय जो BCCI के प्रेसिडेंट हुआ करते थे PM Rungta जी, उन्होंने दिलीप कुमार जी को बड़ा सपोर्ट किया था उस समय। ट्रैम के टिकट्स के पैसे भरना, बाकी कुछ यूं ही रोज़मर्रा के खर्चे के लिए पैसे देना, वो सभी मदद किया करते थे दिलीप साहब की जब वो एक स्ट्रगलर थे। लेकिन जैसे ही फिल्म इंडस्ट्री में उनकी एंट्री हुई, उन्होंने तो एक्टिंग को एक नया परिचय ही दे दिया। He was truly a self made star. वैसे एक्टिंग के अलावा और किसी चीज़ के लिए अगर वो पॉपुलर थे तो वो थी उनकी लव स्टोरी सायरा बानू जी के साथ। लेकिन अगर आपको लगता है कि सायरा बानू जी की ज़िंदगी में सबसे पहले दिलीप साहब ही आए तो आप गलत हैं। सायरा जी और राजेंद्र कुमार जी भी बड़ी चर्चाओं में रहा करते थे। काफ़ी सारी मूवीज़ इन दोनों ने साथ में की थी, तो शूटिंग के दौरान दोनों में थोड़ा प्यार सा उमड़ गया था। दोनों शादी करना चाहते थे, लेकिन उस वक्त राजेंद्र जी ऑलरेडी शादीशुदा थे और उनकी वाइफ ने सायरा जी की मम्मी नसीम बानो जी से कहा कि वो अपनी बेटी को राजेंद्र साहब से दूर रखें। फिर क्या था, नसीम जी ने दिलीप साहब से कहा कि आप मेरी बेटी से शादी कर लो, वैसे भी आप दोनों एक दूसरे को थोड़ा बहुत तो पसंद करते ही हैं। दिलीप साहब ने साफ मना कर दिया था क्योंकि सायरा जी उनसे 20 साल छोटी थी उम्र में। लेकिन नसीम बानो जी ने जैसे तैसे दिलीप साहब को कन्विंस कर ही लिया और कुछ ऐसे दिलीप साहब ने राजेंद्र साहब की शादी भी बचा ली। वैसे राजेंद्र जी भी एक सेल्फ मेड स्टार थे, बेहतरीन मूवीज़ दी हैं इन्होंने अपने समय में, और इन्हीं की फिल्म संगम से सुना रही हूँ मैं आपको अगला गाना। सुनते रहिए वीकेंड क्लासिक रेडियो शो।
मेहरबान लिखूं, हसीना लिखूं या दिलरुबा लिखूं, हैरान हूँ कि आपको इस खत में क्या लिखूं। ये मेरा प्रेम पत्र पढ़कर कि तुम नाराज ना होना, कि तुम मेरी जिंदगी हो, कि तुम मेरी बंदगी हो। ये मेरा प्रेम पत्र पढ़कर कि तुम नाराज ना होना, कि तुम मेरी जिंदगी हो, कि तुम मेरी बंदगी हो।
तुझे मैं चांद कहता था मगर उसमें भी दाग है। तुझे मैं चांद कहता था मगर उसमें भी दाग है। तुझे सूरज मैं कहता था मगर उसमें भी आग है। तुझे इतना ही कहता हूँ कि मुझको तुमसे प्यार है, तुमसे प्यार है, तुमसे प्यार है। ये मेरा प्रेम पत्र पढ़कर कि तुम नाराज ना होना, कि तुम मेरी जिंदगी हो, कि तुम मेरी बंदगी हो। तुझे गंगा मैं समझूंगा, तुझे जमुना मैं समझूंगा, तुझे गंगा मैं समझूंगा, तुझे जमुना मैं समझूंगा। तू दिल के पास है इतनी, तुझे अपना मैं समझूंगा। अगर मर जाऊं रूह भटकेगी तेरे इंतजार में, इंतजार में, इंतजार में। ये मेरा प्रेम पत्र पढ़कर कि तुम नाराज ना होना, कि तुम मेरी जिंदगी हो, कि तुम मेरी बंदगी हो। ये मेरा प्रेम पत्र पढ़कर कि तुम नाराज ना होना, कि तुम मेरी जिंदगी हो, कि तुम मेरी बंदगी हो।
Baharo Phool Barsao, मेरा महबूब आया है, मेरा महबूब आया है। बहारो फूल बरसाओ, मेरा महबूब आया है, मेरा महबूब आया है। हवाओ रागनी गाओ, मेरा महबूब आया है, मेरा महबूब आया है। ओ लाली फूल की मेहंदी लगा इन गोरे हाथों में, उतर आए घटा काजल लगा इन प्यारी आंखों में। सितारों मांग भर जाओ, मेरा महबूब आया है, मेरा महबूब आया है। बहारों फूल बरसाओ, मेरा महबूब आया है, मेरा महबूब आया है। नजारों हर तरफ अब तान दो एक नूर की चादर, बड़ा शर्मीला दिलबर है, चला जाए न शर्मा कर। जरा तुम दिल को बहलाओ, मेरा महबूब आया है, मेरा महबूब आया है। बहारों फूल बरसाओ, मेरा महबूब आया है, मेरा महबूब आया है।
इस Weekend Classic Radio Show को आप एज पॉडकास्ट भी सुन सकते हैं on Android and Apple platforms.
ओ उड़े जब जब जुल्फे तेरी, उड़े जब जब जुल्फे तेरी, ओ उड़े जब जब जुल्फे तेरी, उड़े जब जब जुल्फे तेरी, कंवारियों का दिल मचले, कंवारियों का दिल मचले जिंद मेरी।
हो जब ऐसे चिकने चेहरे, हो जब ऐसे चिकने चेहरे, तो कैसे न नजर फिसले, तो कैसे न नजर फिसले जिंद मेरी ये।
ओ रुत प्यार करन की आई, रुत प्यार करन की आई, ओ रुत प्यार करन की आई, हो रुत प्यार करन की आई, के बेरियों के बेर पक गए, के बेरियों के बेर पक गए जिंद मेरी।
कभी डाल इधर भी फेरा, ओ कभी डाल इधर भी फेरा, के तक तक नैन थक गए, के तक तक नैन थक गए जिंद मेरी ये।
ओ उस गांव पे स्वर्ग भी सदके, हो उस गांव पे स्वर्ग भी सदके, हो उस गांव पे स्वर्ग भी सदके, हो उस गांव पे स्वर्ग भी सदके, के जहां मेरा यार बसता, के जहां मेरा यार बसता जिंद मेरी।
पानी लेने के बहाने आजा, ओ पानी लेने के बहाने आजा, के तेरा मेरा एक रास्ता, के तेरा मेरा एक रास्ता जिंद मेरी ये।
ओ तुझे चांद के बहाने देखूं, ओ तुझे चांद के बहाने देखूं, ओ तुझे चांद के बहाने देखूं, ओ तुझे चांद के बहाने देखूं। तू छत पर आजा गोरिए, तू छत पर आजा गोरिए, जिंद मेरिए।
अभी छेड़ेंगे गली के सब लड़के, हो अभी छेड़ेंगे गली के सब लड़के, के चांद बेरी छिप जाने दे, के चांद बेरी छिप जाने दे जिंद मेरी।
ओ तेरी चाल है नागन जैसी, ओ तेरी चाल है नागन जैसी, ओ तेरी चाल है नागन जैसी, ओ तेरी चाल है नागन जैसी। रिजोगी तुझे ले जाएंगे, रिजोगी तुझे ले जाएंगे, जिंद मेरी ये।
जाए कहीं भी मगर हम सजना, हो जाए कहीं भी मगर हम सजना, ये दिल तुझे दे जाएंगे, ये दिल तुझे दे जाएंगे जिंद मेरी।
I hope you are enjoying this episode of Weekend Classic Radio Show. Do like this video and share this episode with your friends and family. And don't forget to subscribe to Saregama Music YouTube channel. चलिए तो मैं रुचि यहाँ से विदा लेती हूँ। मिलूंगी आपसे अगले हफ्ते कुछ ऐसे ही किस्से, कहानियाँ और आपके पसंदीदा गानों के साथ।